इंडिया में रोड की बात तो दूर है, शायद इंसान और गाड़ी अपने घर पर भी सेफ नहीं है। इसका रीज़न ये है कि कई सारे लोग बस जुगाड़ या गांधी जी दिखाकर लाइसेंस ले लेते हैं और कई बार ड्रंक ड्राइविंग और रैश ड्राइविंग की वजह से ऐसा होता देखा गया है। आज का ये वीडियो आपको दिखाएगा कि गाड़ी पर पूरी तरह से कंट्रोल ना होने से पहले गाड़ी बीच सड़क पर नहीं उतारनी चाहिए। तो ये वीडियो मिस्टर चंद्रा ने हमारे Instagram पेज पर शेयर किया था। आप Instagram, Facebook या email के थ्रू एक्सीडेंट की डिटेल शेयर कर सकते हैं। एक्सीडेंट केरला से रिपोर्ट किया गया है। यहाँ आप देखेंगे कि स्विफ्ट काफ़ी कम स्पीड पर एक टर्न पर आ रही होती है और तभी कट लेते हुए एक साइन बोर्ड से लड़ती है, जिस वजह से ड्राइवर पैनिक में आ जाता है और ब्रेक की जगह एक्सीलेटर दबाते हुए घर का गेट तोड़कर अंदर घुस जाता है और गाड़ी इतनी देर बाद भी कंट्रोल नहीं होती है और फिर घर के अंदर पार्क FORTUNER को पीछे से हाई स्पीड पर हिट करती है। आगे आप वो सी सी टी वी फुटेज देख सकते हैं। तो आपने देखा यह एक्सीडेंट कैसे हुआ। ये ड्रंक ड्राइविंग का मामला नज़र नहीं आता है क्योंकि गाड़ी पहले काफ़ी कम स्पीड पर दिखाई देती है, बल्कि पैनिक ड्राइविंग का मामला दिखाई देता है जिस तरह से गाड़ी ने यहाँ टर्न लिया, जहाँ ड्राइवर ने ब्रेक की जगह एक्सीलेटर दबा दिया साइन बोर्ड को हिट करने के बाद और अपने साथ किसी के घर में खड़ी पार्क FORTUNER का भी नुकसान कर दिया। और आप देख सकते हैं कि स्विफ्ट यहाँ काफ़ी हाई स्पीड पर थी और इम्पैक्ट की वजह से FORTUNER को ऊपर उठा दिया, जैसे कि गाड़ी को जैक किया गया हो, पर जैक करने का तरीका यहाँ थोड़ा कैजुअल था। इन सभी इंसिडेंट से एक चीज़ समझ आती है कि आधार कार्ड की तरह ड्राइविंग लाइसेंस को बांटना बंद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे कई केसेस हम पहले भी देख चुके हैं। एक केस में गाड़ी के गियर चेंज करने में लेडी कंफर्टेबल नहीं थी एक्सीडेंट करने के बाद, और उनके बगल में बैठा इंसान गाड़ी को रिवर्स करके एक्सीडेंट साइड से हटाता है। होपफुली गवर्नमेंट इस चीज़ को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले और कोई भी अगर लाइसेंस आधार कार्ड की तरह बांटता हुआ दिखाई दे तो उस पर सख्त कार्रवाई करी जाए। आपका क्या सोचना है, यहाँ एक्सीडेंट किस वजह से हुआ, ये एक ड्रंक ड्राइविंग का केस था या पैनिक ड्राइविंग का? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।